सो आज की सुड़ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आप इनसोर्ट एप में ट्रेंडिंग लीरिक्स स्टेटस वीडियो एडिटिंग कर सकते हो कुछ इस तरह का तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना अगर आप भी इनसोर्ट में लीरिक्स वीडियो बनाना चाहते हो और बिना टाइम वेस्ट के अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो lyrics video editing हम करने वाले हैं insert app में सबसे पहले आप अपने insert को open कर लेना कुछ ऐसा interface आ जाएगा दिन यहाँ पर आपको काफी सारे options दीखेंगे simply सा आप video को पर click कर देना उसके बाद new को पर आपको click करना होगा and यहाँ पर आपको video photo and all का एक section दीखेंगे तो आप simply सा photos वाले section को पर आजाना and यहाँ पर अपने photos को आप सेलेक्ट कर लेना for example हम यहाँ पर कुछ photos को सेलेक्ट कर लेते हैं आप भी कर लेना उसके बाद done कर देना तो photos add हो जाएंगे अब इनका जो ratio है उसे आपको सही करना होगा तो ratio को edit करने के लिए आपको जस्त यहाँ पर canvas को पर click करना होता है इसको पर click करोगे तो सारा ratio आपको यहाँ पर देखने को मिल जागा अगर आप YouTube के लिए बनाना चाहते हो तो 16 is to 9 सेलेक्ट कर लेना अगर आप WhatsApp status के लिए या फिर Instagram real के लिए बनाना चाहते हो तो 9 is to 16 सेलेक्ट कर लेना उसके बाद यह वाला जो option है ना इसकी मदद से आप पूरा photo को पूरा screen में फिल कर लेना फिल हो जाने के बाद थोड़ा सा adjust करने का मन हो तो थोड़ा बहुत आप यहाँ पर adjust कर सकती हो उसके बाद apply to all को पर क्लिक करना यह वाला बटन को पर ठीक है तो सारा photos में just यह same चीज एडिट हो जागा means सारे photos को आपको manually यहाँ पर adjust नहीं करना पड़ेगा सारा adjust हो जागा ठीक है तो इस तरह इसा आपको सबसे पहले अपने photos को यहाँ पर adjust कर लेना है उसके बाद आपको यहाँ अपने photos का duration को आपको fix करना होगा ठीक है for example लिवरा जो हमारे photo इसका duration 5 seconds तक है अगर आप रखना चाहोगे तो रखना बट यह 5 seconds कुछ जादा ही होता है इसलिए आप इतना ना रखे इसे 3 के आसपास रखते न 3 seconds परफेक्ट रहेगा ठीक है जो 3 seconds के आसपास हमने रख दिया सेम काम हम यहाँ पर सारे photos के साथ कर देंगे ठीक है सभी को एप्रॉक्स 3 seconds में fix कर देंगे और उसके बाद आप देख सकतो काफी बेटर लग रहे है मतलब कि 5 seconds तक एक ही photo चलेगी तो उतना अच्छा नहीं लगेगा इसलिए हम थोड़ा सा duration को कम कर दी है उसके बाद आपको transition यूजज करना है क्योंकि इस तरीके से अगर यह switch हो जाएगा तो देखने में उतना अच्छा नहीं लग रहे ठीक है तो इसलिए आपको यहाँ पर transition का एक बटन दीख रहा होगा आप इसको पर click करना click करोगे तो काफी सारे आपके सामने transition आ जाएगे like यहाँ पर zoom in है, zoom out है और भी यहाँ पर glitch effects है काफी सारे कुछ step के glitch effect, कुछ ऐसा glitch effect ठीक है and कुछ इस तरीके सिनेमेटिक effects भी आपको मिल जाएगे साथे में यहाँ पर ऐसा zoom वाले, means काफी सारे effects यहाँ पर है आप इन में से किसी को भी select कर सकते हो, ठीक है तो मैं यहाँ पर just zoom in को select कर लेता हूँ, और हाँ, जो भी आप select करो न, उसका duration आप यहाँ से increase कर देना ठीक है, increase कर देना, पूरा max and उसके बाद done कर देना तो आप देख पाऊगे, कुछ इस तरीके का हमारा जो photo है, वो यहाँ पर add हो गया, animation इसमे add हो चुका सेम काम आपको सारा transition वाल बटन को उपर जाके कर देना है, मतलब कोई एक अच्छा सा, आप यहाँ से सबसे पहले transition सेलेक्ट कर लेना फिर इसका जो duration होगा, उसे max करके done कर देना है, ठीक है, तो यहाँ पर भी हम add कर लेते हैं and done कर लेंगे, ठीक है, तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का animation हमारा यहाँ पर create हो चुका है अब lyrics video edit करने के लिए या फिर lyrics लिखने के लिए आप यहाँ पर दो काम कर सकतो, एक तो आप directly यहाँ पर music add करो, फिर music according, खुद से आप यहाँ पर lyrics को लिखो, जो कि एक काफी लंबा process हो जाएगा, ठीक है, तो इस process को हम just ignore करेंगे, और एक shortcut trick को use करेंगे, आप क्या करना ह बना बना हुआ lyrics को use कर सकतो, मैं आपको कुछ lyrics दिखाता हूँ, आप simply से यहाँ पर PIP को उपर click करना, इसको उपर click करके, आपको कुछ इस तरीके का lyrics studio को use करेंगे, ठीक है, यह जो lyrics studio होते हैं, यह आपको YouTube और Pinterest application, यह दो places पर आपको मिल जाएगे, ठीक है, तो इस step को जो lyrics studio देखने भी काफी अच्छा होता है, और इसे use करना भी काफी ज्यादा simple होता है, अगर आपो खुद से यहाँ edit करने जागे, तो थोड़ा सा ज्यादा time लगेगी, महनत भी लगेगी, बट यह shortcut होता है, ठीक है, तो आप यह YouTube से gain कर सकते हो, और आपका जो favorite song है ना, उस song क भी आपको lyrics YouTube पे मिल जाता है, तो इसलिए आप YouTube से जाके just लिख देना, black screen, जो भी आपको song होगा, lyrics studio, ठीक है, तो आपको वहाँ पे मिल जागा, तो वहाँ से आप इसे gain कर सकते हो, अब मैं आपको दिखाता हूँ, इसे आखिर use कैसे करना है, तो इसे आपको directly use नहीं करना है, आप सबसे पहले, यहाँ पे just PIP के उपर आजाना, इसको पर आने के बाद, आपको एक PNG एड़ करना है, ठीक है, फोटो जाले section को पर जाके just इस PNG को आप सेलेक्ट कर लेना, इसका लिंक में दे दोंगा description, तो आप वहाँ से इसे gain कर सकती हो, ठीक है, इस वाले PNG को से screen फिल करके, नीचे में आप इसे fix कर देना, ओके, fix हो जाने के बाद, इसका duration पूरा last तक रखना है, जहां तक आपका photos का duration होगा, ओके, तो यह वाला add हो जाए, उसके बाद आपको यहाँ पे lyrics video को add करना है, तो lyrics video add करने के लिए फिर से PIP को पर क्लिक करना, और इस बार वी description में भी दे दूँगा, तो आप वहाँ से भी इसे gain कर सकते हो, ठीक है, तो add कर लेने के बाद, आप just यहाँ scroll करना, and blend का एक option आएगा, इसके उपर आपको click कर देना है, और screen को select करके, just done कर देना है, ठीक है, उसके बाद इसे आपको नीचे में यहाँ fix कर लेना है, ओके, अपने वीडियो को और बेटर बनाने के लिए, आप यहाँ पे कोई overlay use कर सकते हो, तो plus वाले बटन को पर click करके, कोई overlay को आप सेलेक्ट कर लेना, इस टैप को overlay आपको YouTube पे मिल जागा, कुछ का link में दे दूँगा, description तो आप वहाँ से भी से gain कर सकते हो, अब इसका black part हटान के लिए, आप just blend वाले option को पर आजाना, and यहाँ से screen सेलेक्ट करके, done कर देना है, ठीक है, तो इसका black part भी हड़ियागा, और आप देख सकते हो, completely हमारा यहाँ पे lyrics would create हो चुक है, and यहाँ पे आप कुछ चीज़े adjust भी कर सकते हो, just like आपका जो यह lyrics है, इसे थोड़ा से size increase क कर सकते हो, for example filter पर आप जाना, adjust के उपर आप जाओगे, तो काफी सारे option मिलेंगे, सबसे पहले आप brightness को थोड़ा कम कर देना, so that कि आपनी जो भी overlay add कि है, या फिर lyrics would add कि हो highlight हो सके, अच्छे से दीखे, ठीक है, उसके बाद saturation को आप यहाँ से increase कर सकते हो, काफी अच्छा ल मिलता है, इसको पर आप क्लिक कर दोगे, तो सभी में ये apply हो जागा, सभी photo को आपको एक करके edit नहीं करना पड़ेगा, और हाँ एक चीजा आप और कर सकते हो, यहाँ पर यह जो vintage का option मिलता है न, इसको पर जाके इसे थोड़ा सा increase करके, just done कर देना, और इससे भी apply to all पर ही रहत है, ठीक है, तो कुछ चेंज करने की ज़रत नहीं है, सिर्फ सेव को पर क्लिक कर देना, सेव हो जाएगा, तो मिलते हैं वापनी नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए, bye bye